आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमें एक प्रश्न दिया हुआ है। देखिए प्रश्न हमारा इस प्रकार से है, मॉस के बीजाणु के अंकुरण से बनी प्राथमिक पुंतंतु का क्या महत्व है? तो आइए हम देख लेते हैं गाइस इस प्रश्न के बारे में। यहाँ पर देखिए हमने एक डायग्राम ले रखा है पहले से, और ये डायग्राम हमारा किसका है? ये मॉस का जीवन चक्र दिखाई दे रहा है। यहाँ पर हम बात कर रहे हैं यहाँ पर किसकी गाइस? मॉस की। और मॉस को ही हम बोलते हैं क्या? फ्यूनेरिया। क्या बोलते हैं? फ्यूनेरिया। अब ये फ्यूनेरिया क्या क्या है? जीवन चक्र है। हम इसके महत्व की बात करें तो फ्यूनेरिया की जो लाइफ साइकिल है वो दो तरह से चलती है। अगर हम इसके जीवन चक्र की बात करें तो एक होती है युग्मकोद्भिद अवस्था और दूसरी होती है कौन सी? बीजाणुभिद। तो इसकी जो मेन बॉडी होती है वो क्या होती है? मुख्य पौधा वो होता है युग्मकोद्भिद। युग्मकोद्भिद मतलब गैमेटोफाइट, और दूसरी होती है बीजाणुभिद। तो इस पर डिपेंडेंट कौन सी होती है? वो होती है हमारी युग्मकोद्भिद, ये है बीजाणुभिद। हम देख लेते हैं यहाँ से लाइफ साइकिल स्टार्ट होती है हमारी। ये देखिए ये क्या है? ये हमारा जर्मिनेटिंग स्पोर है। यहाँ से ए नंबर यहाँ पे ले लेते हैं, ठीक है। ये जर्मिनेटिंग स्पोर है और जैसे ही मॉस का बीजाणु अंकुरण बंद करता है तो अंकुरण सॉरी अंकुरण करने के बाद ये जो पहली हमारी संरचना बनती है, यहाँ पर हम इसको हाईलाइट कर देते हैं, ये वाली संरचना ये क्या है? ये हमारी है प्रोटोनिमा। क्या बोलते हैं गाइस इसको हम? प्रोटोनिमा बोलते हैं। तो हमारी ये प्रश्न का उत्तर हो जाएगा कि मॉस के बीजाणु का जो अंकुरण होता है गाइस वो किसमें होता है? वो प्रोटोनिमा में होता है। इसके बाद क्या बनेगा? बीजाणु के बाद जस्ट जो पहली इस डेवलपिंग हमारी स्टेज है या जो बन रही है वो क्या है? प्रोटोनिमा इसको बोलते हैं, प्रोटोनिमा। ये देखिए अब ये जो प्रोटोनिमा है, अब हम देख लेते हैं इसके बाद क्या होता है। एक हम जनरल इसके बारे में थोड़ा देख लेते हैं सामान से कि यहाँ पर प्रोटोनिमा बना, फिर ये पूरा पौधा बन गया। ये हमारा मॉस का प्लांट है फ्यूनेरिया का। अब इसकी देखिए यहाँ पर पत्तियों में ही दोनों अंग पाए जाते हैं। यहाँ पर हमारे ये स्पर्म पाया गया और ये क्या पाया गया? आर्चिगोनियम और एंथेरिडियम दोनों पाए गए। अब दोनों में क्या हुआ, यहाँ इससे स्पर्म निकले एंथेरिडियम से और आर्चिगोनियम से एग निकले। तो देखिए यहाँ पर क्या हुआ, जायगोट बन गया। जायगोट बनने के बाद फिर यहाँ पर जायगोट बना, जायगोट बनने के बाद यहाँ पर क्या हुआ, स्पोरोफाइट अवस्था आ गई, इनलार्ज आर्चिगोनियम, आर्चिगोनियम इनलार्ज हो गई मतलब बड़ी हो गई। फिर ये क्या हुआ, ये दोनों फिर से संरचनाएं बन गई, कैप्सूल बना, फिर कैप्सूल से क्या कैलेप्ट्रा, ऑपरकुलम, फिर यहाँ से बीज खुले। और ये क्या था, ये जो हमारी संरचना थी ये देखिए ये ऑपरकुलम की संरचना थी। कौन सी थी? ऑपरकुलम। ऑपरकुलम से बीज फिर निकल गए, ये स्पोर आ गई। तो सारी कहानी यहाँ से ऐसे इस तरह से चलती है। अब हम देख लेते हैं कि ये इसका क्या महत्व है। देखिए प्रोटोनिमा जो हमारा है, अगर हम मैथ की बात करें।
महत्व तो प्रोटोनिमा हमारा एक ऐसा संरचना है, इसके द्वारा होता क्या है? इसके द्वारा हमारे जो मॉस का पौधा है, उसको गैमेटोफाइट स्टेज मिलती है और मॉस की पहली जर्मिनेटिंग अवस्था है। ये क्या है? पहली अंकुरित अवस्था, इसको हम क्या बोलेंगे गाइस? अंकुरित अवस्था है। अवस्था है ये। और इस पर डिपेंड क्या होता है? इस पर डिपेंड होता है दूसरा सबसे इम्पोर्टेंट ये जो हो जाएगा इसमें पॉइंट, वो ये कि इस पर ही, इस पर ही मॉस की, इस पर ही मॉस की या मॉस के जीवन चक्र की, जीवन चक्र की संभावना होती है। अगर ये प्रोटोनिमा डेवलपिंग नहीं है, अल्प विकसित है, तो आगे पूरा जीवन चक्र नहीं चलता है। तो ये क्या है? जीवन चक्र की, इस पर ही मॉस के जीवन चक्र की संभावना रहती है, संभावना रहती है, रहती है। और हम ये कह सकते हैं नेक्स्ट पॉइंट कि ये जीवन चक्र को चलाने में आवश्यक अंग है। जीवन चक्र चलाने में, चलाने में आवश्यक अंग है। क्या है? आवश्यक अंग है। तो ये हमारा इसका क्या हो जाएगा गाइस? महत्व हो जाएगा। यहाँ पर हमने आपको ब्रायोफाइट की पूरी लाइफ साइकिल इसमें एक्सप्लेन की और उसका हमने महत्व भी आपको समझा दिया। तो ये था गाइस हमारा आज का प्रश्न। तो आई होप ये प्रश्न आपको समझ आ गया होगा। Thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।